अस्सलाम वालेकुम इस वक्त मैं एप्टाबाद अल्यासी मस्जित के उपर जो पहाड़ी है उसके उपर बौड़ी मैं भी अब यहाँ से पानी पीने लेगी है इतना थंडा पानी है और इतना मीता पानी है यहां पे जो चश्मा है यहां का पानी है और इसके बारे में मशवूर है कि यह बहुत सारी बीमारियां करता है और इसका पानी जो है यह बहुत ही कीमती पानी है और बहुत सारे लोग यहां पर यह पानी लेने के लिए आते हैं कहते हैं कि यह बड़ा क्या कहते हैं गुर्दे की पत्रियां हो जिगर का मसला हो कोई भी बीमारी हो हटा कही है कि अगर कोई साय हा से कोई इस तरह की बीमारी हो तो वो खेते हैं कि यह पानी उसके लिए बहुत जबर जबरबस्त है और यह पर लोग जो है यहां forgot पानी लेके जाते हैं पीते हैं ते घरों सआ भावि जो का गाम ही मस्जद में जहां पर ये पानी का जो चश्मा है मैं भी अब यहां से पानी पीने लेगीं ठीक है इतना थंडा पानी है और इतना मीटा पानी है चब्स ज़ाखते हैं चारो तरब यहां पेले नो पानी का वड़का हुए आजे तो नहीं जा सकते हैं शुरू जुतारे पढ़ेंगे मुझे एंचे शुतारे पानी है जो एंचेए जब के थाउंचे है बाएष जो जो जएश जब टूब का टजकी डिक म perlu हैं जोगज जंगे यें तो जो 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 आख जाएँ और नहां। असलाम वालेकुम इस वक्त मैं एफटाबाद अलियासी मस्जित के उपर जो पहाड़ी है उसके उपर मौजूद हूँ और यहां इतनी ठंडी हवा चल रही और इतना प्यारा मौसम है के लहौर के हबस और गर्मी से मैं बहुत तंग थी और यहां के इतना अच्छा लगा है और बहुत कूल हवा यहां पे चल रही और बड़ा प्यारा यहां का मौसम है और मैंने अभी अलियासी मस्जिद और दिकर जो इसकी वीडियो थी वो बना दी ली है और इस वक्त जुम्हे की नमाज जो है वो हो चुकी हुई है और अब मैं तक्रीबन कोई तीन सो चार सो के करीब सीड़िया थी जिसको चाड़के मैं उपर आई हूँ मुझे टोटल सारी वीडियो बनाते हुए साथ मिनट हो चुके हुए अब मुझे वापस अपनी गाड़ी तक जाना है फिर आगे यहाँ पर एक पिकनिक पॉइंट है मुझे वहाँ पहुँचना है तो क्या कहते हैं जो मेरा यूट्यूब चैनल है उसको जरूर उसको देखिएगा सिस्प्राइब जरूर कीजिएगा और इसके इलावा जो है खुबसरत वादिया आप सभी को पता है कि अभी बर्फबारी का सीजन होगा दिसंबर में और सैवन सकाई टूरिजम आफ पाकिस्तान का जो ट्रिप है वो दिसंबर में है तो जो लोग जाना चाहते हैं वो हमें इन बाक्स कर सकते हैं इसके अलावा जो है आप यूट्यूब पे भी हमसे राब्ता कर सकते हैं हमारे दिये हुए नंबर पे भी राब्ता कर सकते हैं और बहुत न खुबसरत ये रास्ता, आप देख रहे हैं, कितना अच्छा रास्ता है ये, लेकिन अब इस पें से जाओंगी कैसे, वो भी तो मैं उपर से आ रही हूँ ना, बहुत उन छाई से, और ये मैं देखें, ये मैं उदर से आई हूँ, आप मैं यहां उतरूंगी, य यहां पर मुझे पकोड़े खाने हैं चलें गिर ना जाओं और आगे यह सीड़ियां है इसको भी देखने हैं आपको दिखाती हूं कि कैसी सीड़ियां हैं काफी ठंडी हवा है चाहिए रास्ता किसी के घर को जाता हो लेकिन है हम जहां जाएं जिदर भी जाएं हमारे लिए रास्ते खुले होते हैं तो बस मुझे यह होगा कि मुझे उपर इन सीड़ियां चड़के ना जाना पड़े मैं कहती हूं मैं आराम से नीचे जाओं